पिगना हर्ता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा लंकेश बालक शनी अब अपनी मा को उनका अधिकार सूर्यदेव से किस प्रकार से दिलवाने वाले थे ये तो सिग्र ही अब सबको ग्यात होने वाला था और शक्ता थी तो बस उनके सुर्यदेव तक पहुँचने की आप सभी देवताओं का कोटी कोटी धन्यवाद कि आप मेरे यशश्वी पुत्र यम के अश्ट दिकपालों में से एक तक्षिन दिशा के दिकपाल के पत पर स्थापित होने के समारों में पधारे आज हम सभी की बदाई का जो पात्र है वो हमारे मध्य है प्रणाम देवगन यह असां के स्या काग यहां क्यों प्रविश कर रहे हैं? आज मैं अत्यंत प्रसन हूँ मुझे गर्व है अपने पुत्र यम पर क्योंकि आज से वो ही जीवों के कर्मों का लेखा जोखा रखेगा वो ही निर्धारित करेगा कि कौन सी जीवात्मा अपने कर्मों के अनुसार नर्क जाएगी अथ्वा कौन सी स्वर्ग के सुख भोगने की अधिकारी बनेगी और उसकी इस उपलब्दी का कारण तो उसकी माता द्वारा दी गई सिक्षा दिक्षा ही है एक बालक का चरित्र उसके उत्तम विचार उसके संसकार निर्धारित करते हैं जो उसे उसके माता पिता विशेश कर उसकी माता द्वारा प्राप्त होते हैं इसी लिए यम के यमराच पत पर स्थापित होने का श्रै तो उसकी माता देवी संग्या को जाता है और मेरी मा उनका श्रै उन्हें कौन देगा प्राप्त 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 यह क्या हो रहा है हाँ कानो तुम और मेरे द्वार पाल का है मेरी अनुमती के बिना तुम्हें फीतर किसने आने दिया उन्होंने नहीं आने दिया मैं तो स्वयम ही भीतर चला आया रुको कौन हो तुम तुम्हें भीतर जाने की अनुमती नहीं वैसे भी इनका रोकना मुझे अनुचत था क्योंकि यहां तो मेरा भी अधिकार है कि अधिकार कैसा अधिकार कौन हो तुम द्रश्ट बालक और ऐसा दुस्साहस कैसे किया तुमने दुस्साहस नहीं इसे मेरा साहस कहिए पत्त श्री, पत्त श्री मैं चाया पुत्त्र शनी अपनी माता का अधिकार और उनका शे उन्हें दिला ने आया हूँ पुत्र मेरे पुत्र हो तुम कैसे स्विकार कर लू मैं क्या प्रमान है तुम्हारे पास प्रमान इसका क्या प्रमान है आपके पास कि भ्राता यम और बहन यमुना आपके ही पुत्र और पुत्री है प्रत्यक्ष को प्रमान की क्या वर्शक्ता उसके लिए तो मेरी पत्नी संग्या की शब्द ही परियाप्त है उसी प्रकार मेरी माता के शब्द मेरे प्रमान है मेरी माता ने कहा कि आप भी मेरे पिता है यदि माता संग्या की शब्द आपके लिए पर्याप्त हो सकते हैं तो मेरी माता के क्यों नहीं मैं आप से मेरी माता का वही स्थान वही अधिकार श्रे मांग रहा हूँ जो आप माता संग्या को देते हैं किस महत श्रेयार अधिकार की बात कर रहे हो तुम ब्राता यम के जिन सूसंसकारों का आप गुनगान गा रहे थे वो माता संग्या से अधिक मेरी मा देवी छाया से आपके पुत्रों को प्राप हुए है इसलिए मेरी माता को भी मिलना चाहिए एक श्रेष्ट मम्ता मई मा होने का अधिकार भ्राता यम को सुसंस्कार प्रदान कर यमराज के फद तक पहुचाने का श्रे जब आपके संथानों को मा की ममत्ता की सरवदीक आवश्शक्ता थी और उनकी अपनी मा उससमें अनुपस द्ती तो मेरी माँ अपने पुत्र भ्राता मनु से भी अधेख आपकी संतानों का ध्यान रखने कश्रे आपकी सभी संतानों से समानता व्यभार रखने कश्रे आपकी अर्धांगिनी के रूप में अपने समस्त कर्तव निभाने कश्रे आपके तेज और ताप को सहकर अनुपव त्याग की भावना से आपकी सेवा में सदैव तत्पर रहने काशे दुर्बल और स्वर्थी ना होकर अपने स्वामी और अपनी संतानों का परी त्याग ना करने काशे इसलिए वास्तव में जिन्होंने करतांगिनी और मा का करतब वे निभाया उनका उजद अधिकार उनका अस्थान आपके गिरह में प्रदान करवाने आया हूं मैं आपकी अर्धांगिनी के रूप में उन्हें स्विकार करवाने आया हूं मैं ओ, तो तुम्हारा अर्थ है, मेरी अरधांगनी के रूप में मेरे साथ रहने का अधिकार किन्तो तुम भूल रहे हो बालक, कि तुम्हारी माँ ने चल किया और चल का परिणाम परुसकार नहीं, तंड होता है! तुम्हें तो मेरा आभार व्यक्त करना चाहिए बालत कि इस प्रतिरूप को, इस असत्य, इस छल को मैंने तयावश तंडित नहीं किया वो तो मेरे मन में संदे उत्पन हुआ कि जब मेरे तेज के समक्ष कुछ भी नहीं ठैर सकता फिर भला देवी संग्या मेरे समक्ष कैसे खड़ी रह सकती है क्योंकि पूर्व में उनकी इस कठनाई से मैं भली भातियाप करता और यही मेरे संदे का आधार बना और मैं समझ गया कि ये देवी संग्या नहीं उनके स्थान पर कोई और है अन्य था क्यात नहीं क्या अनुचत नहीं था मैं अपने अधान देवी संग्या से अतुलित प्रेम करता हूं क्या यह अनुचत है और देवी छाया जिनका अस्तत्व ही मेरे लिए एक ध्रम के समान था मेरे द्वारा उनका परित्या कहा अनुचत चल मेरी मा नहीं किया था उनसे वचल लिया गया था उन्हें आदेश दे कर विवश किया गया था क्या मेरी चाया पे मेरा इतना भी अधिकार नहीं कि वह उसे आदेश दे सकूँ स्वामी का देज सहपाना मेरे लिए असहनिये था इसलिए जो दायत पे निभाने में मैं असा मर्थ थी वो मैंने अपनी चाय को सौब दिये तब के लिए प्रस्थान करते समय मैंने अपने परिवागी देखरेक के लिए अपनी चाय को यहां छोड़ दिया क्या अनुचित किया मैंने जिस प्रकार मेरे हाथ, पैर और शरीर के अन्य अंगों पुर मेरे अधिकार है कि मेरी मा जिनके तिरसकार और अबमान की पीड़ा उनके नेत्रों से अश्रू धारा बनकर प्रवाहित हो रही है वो आपकी दोशी कैसे होई उन्होंने तो माता संग्या की आदेश का पालन किया किसका दोश है कि आज मेरी मा अपने सर्वस्व से वंचित होकर अश्रू बहाने पर विवश है इस देश सभा में ये कैसी विचित्र परिस्थिती थी जहां सभी अपने अपने स्थान पर उचित प्रतीत हो रहे थे फिर क्या हो अलंकेश बालक शनी अपने हट परिस्थिर थे अपने मा को उनका अधिकार दिलाने के लिए किसी भी सीमा तक जाने के लिए तत पर थे बस अब और कुछ नहीं कहना सुनना मुझे मेरी माने जो सुकर्म किये आपके लिए आपके लिए और आपकी संतानों के लिए उनी सुकर्मों के अनुसार मेरी मा का आपके ग्रह में आपके जीवन में वही अधिकार है जो माता संग्या का है आपकी अर्धांगिनी और आपकी संतानों की मा होने का अधिकार बस यही अधिकार चाहिए मुझे बालक हो, ना समझ हो इसलिए ऐसे अनुचित मांग रख रहे हो किन्तु मैं विवश हूँ जब देवी छाया का मेरे हृदय में कोई स्थान ही नहीं है तो अपने ग्रिह, अपने परिवार में कैसे इने कोई स्थान देवी और जिस प्रकार तुम वियवार कर रहे हैं एक को दंड, एक पत्वरश पालक के समान तक तुम्हें तो अपने पुत्र का अधिकार देने का कोई प्रश्णी ही नहीं उठता मैं आपसे अपना कोई अधिकार कहां मांग रहा हूँ मैं आपसे अपनी मां का अधिकार मांग रहा हूँ जो आपको देना ही होगा अन्यथा अन्यथा अन्यथा, क्या करोगे तुम एक बालक हो, बालक के समान बात करो मुझे चितावनी देने का दुस्सा हस कर रहे हो मेरे तेज का, मेरे ताप का अनुमान भी है तुम्हे यदि अनुमान होता भी, तो आप से भैभीत नहीं होता आपको मेरी मा का अधिकार देना ही होगा फिर चाहे ये करने के लिए मुझे आप से युद्धी क्यों ना करना पड़े यदि एक बार मैं ये सुईकार भी कर लूँ कि आप मेरी अर्धांगनी है और ये, ये मेरा पुत्र है तो आप ही बताईए कि एक पुत्र का अपने पिता से ऐसा उद्धंड व्यवार करना क्या उचित है क्या यही संसकार दिये हैं आपने इसे अपने आपको मेरा पुत्र भी कहता है और मुझे से युद्ध करने के लिए मुझे चुनौती भी दे रहा है अपने पिता को चुनौती दे कर अपने अधिकारों की मांग करना क्या उचित है शनी मेरे पुत्र अब हमें यहां एक छंड भी नहीं रुकना चाहिए मुझे यहां किसी से कोई अधिकार नहीं चाहिए ऐसा मत कहिए मां इन्हें आपको आपका अधिकार देना ही होगा अपनी मां की आज्या का पालन करना भी नहीं सीखा तुमने उतंड पालत उनकी आज्या सुनो और चले जाओ यहां से मैं अपनी माँ को उनका जो अधिकार हमें बिना मांगी प्राप्त होना चाहिए उसे छीन कर लेने का क्या अर्थ किन्तु माता चलो पुत्र हम यहां एक छंड नहीं रुकेंगे और नहीं किसी से कुछ मांगेंगे चलो कि आपको तो मेरी मां का भी आभारी होना चाहिए था क्योंकि अपने अधिकारों से वंचित होकर भी इन्होंने आपको और आपकी मांग को सुरक्षित किया है तो अब आप फुश रहिए आनंदित रहिए आप आपकी यह संतान आपकी अर्धांगिनी यह समस्त देवगंड और आपके मित्र और आपकी यह देव सभा है कि इतना छोटा है यह बलक किन्तों है बड़ा ही उद्दंड समस्त सभा का ही अपमान कर दिया इसने मैं आपसे अपनी मा का अधिकार माल रहा हूँ जो आपको देना ही होगा अन्य था रुको यहां से प्रस्थान करने से पूर मेरी एक कुछ सुकता तो शांत करो बालक किस विश्वास पर तुम मुझे चुनाती दे रहे था इतना विश्वास कहां से जुटाया तुमने यदि तुमारी मा ने तुम्हें नहीं रोका होता तो क्या करने में सक्षम थे तु चलो वो करके दिखा अब मैं तुम्हें चुनाती देता हूँ तुम्हें तुम्हारी मा की सागा है तुम्हारी मा की सागा है अपनी शक्ती जिसके बल पर इतने उचे बोल बोल रहे थे उसका परीचे दो दिखाओ मुझे कि किस बात का इंकार है तुम्हें इन्होंने मुझे आपकी सौगंद से बांद दिया है माता इसलिए अब आप मुझे मत रोकिए अभी तक मेरे अहंकार से नहीं मेरी विवच्टा से परिचे हुआ था उस पीडा से परिचे हुआ था जो पीडा आपने मेरी मा को दी थी किन्तु अब आप मेरी शक्ती से परिचित होगे कि अब आप से परिचे होगे प्यूज। कि इसके इस अनिश्कारी अंधकार्णी शुरीदेव को पूर्ण रूप से जकर लिया है हमें इसे रोकना ही होका और यह था शुरीदेव के लुप्त होने से बहुत बड़ा अनर्थ हो जाएका समस्ट्रिष्टी का विनाश हो जाएगा यह कैसी अनर्थकारी शीतलता उत्पन हो रही है स्वामी जो वेकुंट को भी प्रभावित कर रही है यह कैसा अनिश्ट हो रहा है प्रभू संपूर जगत पर अनंत अंधकार और प्रचंड सितलता का प्रभाव हो रहा था और इस संकट से बचने के लिए देवताओं ने अपने अस्त्र सस्त्र धारण कर बालक शनी पर अपने प्रचंड अस्त्रों का लक्ष सादे उन्हें घेरे खड़े थे किन्तो शनी तनिक भी भैवित नहीं हुए और ना ही उन्होंने सुर्य दो पर अपने प्रभाव को रोका ए बालक अभी रुक जाओ अने था अपनी इस सुद्धंड़ता का परिनम भुकतने के लिए तयार हो जाओ ये मेरी प्रथम और अंतिम चेतावनी है तुम्हें तुम जो भी कर रहे हो वो सर्विता अनूचित है अनर्थकारी है इसी ख्यन रोक दो उसे ए प्रभू ये कैसे विकट परिस्तिती उत्पन हो गई है स्वामी तो निरंतरी स्या होते जा रहे है ये कैसा अनिष्ट है प्रतीत होता है इस बालक पर हमारी चेतावनी का कोई प्रभाव नहीं पाड़ रहा तेवगन अब हमें से रोकना ही होका दो औो आय से खाले है कि यह यह असंग कि कांग यहां कैसे पहुंच गए हाँ देवराज यह कांग हमारा ध्यान बठाकर इस पर प्राहर करने से रोख रहे हैं कर दो देखिक कि दौने के अधार शुच गजळाएं हम इन प्राह को क्ष़ती न पाहंचाएं कि इन तो अपनी शक्ति बढ़ा करके हम इने कहीं दूर भैच सकते हैं झाल झाल इन काग को रोकने के हमारे समस्त प्रयास विफाल हो रहे हैं और यह काग एक चुट होकर इस इस पालक की फाल बन रहे हैं शीकर कुछ कीजिए देवगर्ण स्वामी को अंतिकार में लुक्तोने से रोकिए सुर्यदेव पर तो संकर परता हुजा रहा हमें शीकर कुछ करना होगा कर दो झाल पोट दोटों है! है वालक रुख जाओ रोग दो अपने संदकारी प्रहार को रोग दो अन्य था ये भिशन शीत संपुन सिष्टी के विनाश का कारण बनेगी ये सर्वत्र जाने वाली शक्ती तो प्रहले कसम के दे रहेंगे को अन्य मु奏 बनेख सबुठी के लिए संदकार का भीकxo की ए Southern ढ dispos अख सेंगे हैभी देशन ओनेगी खार्न क chats दितन अशक हां अन्य वाली जुग्क की मु librी कि तो के लिए के खागांे हाँ करने कि लिए Partner के बनेगी कानो स्वामी, यह शीर तो सरवेत्र बिनाश करेगी, इसे शीर रोपने का को छुपाई कीजिये, नाथ. इस भयंकर शीद के प्रभाव से अब कैलाश भी अचूता नहीं, अब तो कदाचत स्वामी यह संकट का निवारिन कर सकते हैं. इसके पूरर की और विलंब हो जाए, सरवत्र सरवनाश हो जाए, किसी भी तरह इस बालक को रोकनाई होगा. इस दुष्ट की दुष्टता और नहीं सहूंगा, मैं. अपनी गदा प्रहा से आघात कर रोकूंगा इसे. नहीं, पुत्र, तुम नहीं. देवी चाया रुगिंगी इसे. देवी चाया, आप अपने नित्रों के समक्षे अनुचित घटेत होते हुए, कैसे देख सकती है? रोकिए अपने पुत्र को, आदेश दीजे उसे कि मुक्ति करें स्वामी को अपने प्रभाव से. और वैसे भी, ये संघर्ष हमारा है. हमारे अधिकारों का संघर्ष, इसमें स्वामी और उनके साथ समस्त संसार को अंधिकार में धकेलने का क्या लाब? ऐसे शांत स्तिर्व मत रहिए, देवी. कुछ कीजिए, देवी, कुछ कीजिए. उचित कह रही है, देवी संघ्या. व्यत्तिकत अतिकारों की संघर्ष में इतना बड़ा सर्वनाश्ट तो सर्वता अनुचित है. ऐसे मुक्स तब तुमत रहिए, देवी चाया. शीकर कुछ कीजिए. आप मेरी प्रति चाया है. मुझसे ही आपका स्तित्व है. ये स्वामी सिर्फ मेरे ही नहीं. आपके भी स्वामी है. अदबुत! विपदा आई तो ये कि शर्ण मेरी माता का स्मरण हो आया. विपदा आई तो आपने ये भी सुलिकार कर लिया कि मेरे पिता सूरदेव है. और वो सिर्फ आपके ही स्वामी नहीं, मेरी माता के भी स्वामी है. तो फिर इतने समय तक मा के इस अधिकार को क्यों नकारती आई आई आप? अब मैं पीछे हटने वाला नहीं. सूरदेव को उनके क्रत्त का परणाम भुगत नहीं होगा. समय रहते यदि व्यक्ती अपनी भूलों पर विचार कर ले, तो फिर बाद में उसे पच्टाना नहीं पड़ता. प्रभू, मा की पेड़ा मुझसे नहीं सही चाती. सूरदेव, ऐसे परतापी मातरभातर पुत्र को, उनकों के अधिकार देने से, नकार रहे हैं हैं. मुझे शमा करती चमा, मुझसे बहुत बड़ी बोल हो गई. रुकिये, रुकिये, मैं इन्हें अपने पिता के रूप में कभी भी स्विकार नहीं कर सकता. यदि ये तुम्हें अपने पिता के रूप में स्विकार नहीं हैं, तो तुम भी मझे अपने पुत्र के रूप में स्विकार नहीं हो.